अब ओहर के दलीत युवकी बेरहमी से हत्या का मामला अब केंदर दर्बार तक जा पहुंचा है जिसके चलते केंदरिय मंतरी विजे संपला इस हत्या कांड के पीड़ी तक गुर्जंट सिंग से मिलने अमरे सर के अस्पताल पहुंचे इस दुरान उन्होंने गुर्जंट सिंग का हाल चाल जाना इसके उपरांत उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए बताया कि ये घटना बेहद निंदनी है एवं दुख दाई है सामपला ने सीधे तोर पर कहा कि इस हत्याकांड के तार चाहे कितने भी प्रभावशाली व्यक्ती से क्यों न जुड़े हो उस पर सक्त कारवाई की जाएगी उन्हें कहा कि पुलिस के उच्चा अधिकारियों द्वारा भी उन्हें ये आश्वासन दिया गया है कि इस मामले में पीडित पक्ष के साथ किसी भी तरह की कोई बेंसाफी नहीं होने दी जाएगी गौरतलब है कि कुछ दिन पहले अब ओहर में शराब के कारोबार से जुड़े दो दलित युवकों के कुछ लोगों ने हाथ पैर काट दिये थे जिनमें से भीम टांक नाम के युवक की मौत हो गई थी जबकि गुरजंट सिंग को गंभीर हालत में अमरिसर के अस्पताल में दाखिल करवाया गया मिली जानकारी के नुसार इस निर्दई हत्याकान के पीछे शिवलाल डोडा और उसके भतीजे अमित डोडा का हाथ है जिसके चलते पुलिस ने इन दोनों पर हत्या का मामला दर्श कर लिया है लेकिन अभी तक पुलिस वारा किसी भी आरूपी की गिरफतारी नहीं की गई है बाराल मृत्त के परिवार की मदद के लिए प्रशासन की और से साथ लाख पचास हजार रुपे की राशी देने का एलान किया गया है इसके इलावा मंत्राले भी मृत्त के परिवार को अपनी और से पांच लाख रुपे की सहायता राशी देगा अमरे सर से हलचल के लिए सुनील खोस्कला की रिपोर्ट अच्छा पहलना कदी इस तरीके ने इस करूरता दे नाल कदी पहलना नहीं सी होया और सेरे जड़ी मेटिंग होई और चे किता गया कि भी चाये वो कोई भी वेक्ती होगे किसे भी किना भी पर वाफशाली वेक्ती क्यों ना होगे अच्छा पहले जाएगा किसे भी दोशी नू और हरेक जड़ी ओधी बन अधी किसे भी दोशी नू जड़ी सक्त सजा जड़ी दिती जाएगी जड़ी अनसूची जाती दे लोगाना जड़ा उत्पीड़न होंदा उना दी सहता वास्ते होंदी है और उनू सब पानजला खर पे आज उन्हों देता गया है फ्र 5 लाकर मैं अपने मनेस्टशी वालों भी उन्होंना उसकारकी के गया जड़ा आज काली ना परसु तक वभी उनुंपानजला खर पे आजड़ी ऑटा वो देता जाएगा